नमस्कार, मैं हूं शुभे और आप देख रहे हैं News4Nation. देश भर में अब कोरोना एक बार फिर से दस्तक दे रहा है। लगातार बढ़ते आंकड़ों से अब bihar में भी सभी लोग सतर्क हो गए हैं और इतना ही नहीं, सरकार की तरफ से तो अब युद्ध स्तर पर तैयारियां भी की जा रही है। होली का त्योहार है और ऐसे में सभी जो यात्री हैं अपने घर लौटेंगे और इस दौरान अलग-अलग राज्यों से लोग अलग-अलग जगहों पर जाएंगे और खासकर bihar में कई सारे लोग दूसरे राज्यों से आते हैं। अब ऐसे में bihar सरकार ने पूरी तरीके से इस बात की तैयारी कर ली है कि जो भी यात्री दूसरे राज्यों से आएंगे उनकी कोरोना जांच की जाएगी और पूरे तीन दिन तक उन्हें क्वारंटीन में रहना होगा, यानी कि होटल अशोक पाटलिपुत्रा में उन्हें तीन दिन तक क्वारंटीन किया जाएगा। साथ ही साथ उनकी कोरोना जांच भी की जाएगी। आपको बता दें कि उन राज्यों से आए हुए यात्रियों पर और ज़्यादा ध्यान दिया जाएगा जहां कोरोना के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। खास करके अगर हम बात करें महाराष्ट्र, केरल, पंजाब, तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, इन राज्यों से आए हुए जो लोग होंगे, जो यात्री होंगे, उन पर bihar सरकार की ज़्यादा नज़र रहेगी। इसके अलावा क्या कुछ खबर है आपको विस्तार से बताते हैं। अन्य प्रदेशों से patna आने वाले यात्रियों की रैंडम कोरोना जांच शुरू हो गई है। रेलवे स्टेशन, एयरपोर्ट और बस स्टैंड में आरटीसीआर से कोरोना जांच के लिए रैंडम तौर पर 75 लोगों का सैंपल लिया गया। Civil surgeon doctor Vibha Kumari Singh ने बताया कि सोमवार से इस रैंडम जांच की संख्या में और वृद्धि होगी, क्योंकि जांच टीम के साथ फोर्स तैनात रहेगी। खासकर वैसी ट्रेनों और फ्लाइटों के यात्रियों पर फोकस किया जा रहा है जो कोरोना से अधिक संक्रमित वाले प्रदेशों से आ रहे हैं। सभी के सैंपल को आरटीपीसीआर जांच के लिए आरएमआरआई भेजा जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिन कोरोना मरीजों के पास होम आइसोलेशन की सुविधा नहीं है, उन्हें आयकर गोलंबर स्थित होटल पाटलिपुत्र अशोका में आइसोलेट किया जाएगा। यहां चौबीसों घंटे डॉक्टर और पैरामेडिकल स्टाफ की तैनाती रहेगी। यहां कोरोना संक्रमितों के लिए एक सौ पैंसठ बेड की व्यवस्था है। राज्य में धीरे-धीरे कोरोना के नए संक्रमितों की संख्या बढ़ने लगी है। रविवार को चालीस हजार कोरोना सैंपल की जांच हुई, जिसमें पचास नए संक्रमित मिले हैं। इसमें सर्वाधिक अट्ठाईस मरीज patna में मिले हैं। जिले में अब संक्रमितों की संख्या तिरपन हजार छब्बीस हो गई है, जबकि इनमें से बावन हजार चार सौ एक मरीज ठीक हो चुके हैं। एक्टिव केस की संख्या एक सौ अस्सी है। पीएमसीएच में कुल सात सौ पाँच सैंपल की जांच हुई है, जिसमें से चार मरीज पॉजिटिव पाए गए हैं। एनएमसीएच में कोरोना संक्रमित फिलहाल नौ मरीज भर्ती हैं। शनिवार की तरह ही रविवार को भी तेरह जिले में ही नए संक्रमित मिले। हालांकि धीरे-धीरे कोरोना सैंपल जांच की संख्या में बढ़ोतरी हो रही है। बाईस हजार सैंपल की जांच हुई और ये बढ़कर बत्तीस हजार हो गई और रविवार को ये और भी ज्यादा बढ़कर चालीस हजार हो गए। जिन जिलों में नए संक्रमित मिले हैं उनमें बेगूसराय, मुंगेर, मधुबनी, जहानाबाद, कैमूर, नालंदा, पूर्णिया, रोहतास, सीतामढ़ी, सुपौल, मधेपुरा, patna में अट्ठाईस नए संक्रमित मिले हैं। राज्य भर की अगर बात की जाए तो कुल एक्टिव मरीजों की संख्या तीन सौ बत्तीस से बढ़कर तीन सौ हो गई है। हालांकि चौवालीस संक्रमित corona virus को हराने में सफल रहे हैं। तो अगर कोरोना मरीजों की बात की जाए तो लगातार उनके आंकड़ों में इजाफा हो रहा है। खास करके अगर पिछले तीन चार दिनों की बात bihar की की जाए तो संक्रमित मरीजों की संख्या में खास बढ़ोतरी देखने को मिली है। पहले ये अगर शनिवार की बात की जाए तो बत्तीस हजार थी, रविवार के दिन सीधे बढ़कर ये चालीस हजार हो गई। कुल एक्टिव केस की अगर राजधानी patna में बात की जाए तो वो तीन सौ सैंतीस है। अब ऐसे में कोरोना को लेकर एक बार फिर से bihar सरकार पूरी तरीके से अलर्ट मोड में है। इसलिए हम भी आपसे यही अपील करेंगे कि आप सतर्क रहें और किसी भी तरह की लापरवाही ना बरतें। कोरोना के सभी प्रोटोकॉल्स, बार-बार हाथ धोना, सोशल डिस्टेंसिंग, दो गज की दूरी का पालन करना और मास्क पहनना अनिवार्य है और इसे आप भी अनिवार्य रूप से अपने जीवन शैली में फॉलो करें। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।